राजधानी दिल्ली में गरतंत्र दिवस परेट की तैयारिया चल रही है इसको लेकर दिल्ली पुलिस की और से एडवाईजरी जारी की गई है पताया गया है कि मंगलवार को फुल ड्रेस रियरसल होगी जिसकी वज़े से केंद्रिय दिल्ली में वहानों का यातायात परभावित रहने की संभावना है पुलिस ने सला दी है कि लोग उसी अनुरूप अपनी यात्रा की योजनाय बनाएं फुल ड्रेस रियरसल का मार वही होगा जहां करतन दिवस पर परेड आयोजीत की जाती है परेड आसे का यातायाण करती है वरम के जदी बनाने का करती इन दीक में कन्द दिखांट इंगरो BAR बर्दी कोसीरो कमा इन दो वर्मी इनताया नापकर प्रेस्साल इने से में Okay ढेकष्मिंगे संभाव bên भरोन इन दीक कि टारोजसीरूस के थो तूशों की एव प्रात्टीम, द ससंष्य विंवेख डिमार्श बाने में सिर्फ पजोंकि अव्ला में सत्वार्टीम जरे इतले साझड़िजनरे ह 01 शिर गे जा। यह सल विजय चौक से शुडू होकर कर्टवय मार्ग, सी हैक्सागन, नेताजी, सुभाज चंद्र बोस्त, पर्तिमा चोराह तिलख मार्ग, बहादु शाल जफर और सुभाज मार्ग से होकर लाल किला तक पहुचेगी। परेड के मार्ग को सुधा जनग बनाने के लिए विजय चौक से इंडिया गेट तक कर्टवय पर्थ पर सोमवार शाम 6 बजे से मंगलवार को रिहसल के अन तक किसी भी तरह के वहनों की आवाजाही की इजाजल नहीं होगी। वहीं रफीमार, जनपत और मानसिंग रोड पर कर्टवय पत पर सोमवार रात 11 बजे से लेकर परेड खतम होने तक क्रॉस ट्राफिक की अनुमती नहीं होगी। एडवाईजरी में कहा गया है कि क्रॉस ट्राफिक को केवल परेड की आवाजाही के आधार पर इजाज़त मिलेगी। परेड मार्क से बचने की सला दी गई है, हाला कि ड्रेस वियसल के दोरान भी सभी स्टेशन पर मेट्रो की व्यस्था रहेगी। जबकि केंद्रिय सची वाले और उधोग भवन स्टेशनों से सुभाव 5 से 2 बहर 12 बजे तक बोर्डिंग और डी बोर्डिंग की अनुमती नहीं होगी। उत्री दिल्ली से नई दिल्ली रेल्वेश्टेशन या पुरानी दिल्ली तक आवाग गमन पर कोई रोग नहीं है। इसी के साथ साथ इस बार परेड की रियसल में राजधानी दिल्ली में हमें नई नई चीज़े देखने को मिल सकती हैं। इस बार महिला सशक्तिर करण को ज़्यादा बढ़ावा दिया गया है। परेड की रहनुमाई महिला करती हुई देखी जा सकती है।